तो वेलकम वेलकम बैक गाइस, एक और न्यू वीडियो के साथ हाजिर है हम लोग आज TCTCOME YouTube channel में, TCTCome Trading YouTube channel में। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि गाइस अभी तक के, अभी तक के बोल रहा हूँ, मतलब एक भाई का कमेंट काफी पुराना रहा है, ठीक है, बहुत दिन से था उनका कमेंट कि इस पे वीडियो बनाते हो, तो आज की वीडियो उसी बेस पे, आज की वीडियो में है how to use Fibonacci retracement. Okay, तो इस पे आज वीडियो आई, इस पे आज वीडियो है, तो वीडियो ज्यादा लेंथी नहीं होगी, बस फिबोनाची के बारे में आपको थोड़ा सा अच्छे से डिटेल दे देता हूँ सारी, फिर उसको आप लोग अप्लाई कर सकते हो। This is a good away जैसे मैं यूज करता हूँ। फिबोनाची कोई इंडिकेटर तो है नहीं, मैं इंडिकेटर कभी यूज किया नहीं अपनी लाइफ में, ठीक है। और अ, अभी तक जब से मेरी trading जर्नी चालू है तब से इतने लॉन्ग टाइम से मैंने कभी इंडिकेटर यूज नहीं किया, ठीक है। तो अभी जो भी है वो टूल्स है, ये फिबोनाची एक टूल्स है, तो उसको हम बताएंगे कैसे यूज करना है। तो भाई एक बार और फिर से दोबारा वो कमेंट करते हैं कि भाई मैं कब से बोल रहा हूँ यार, आप इस पे वीडियो बना दो, तो भाई इसके लिए आई एम सो सॉरी, इतना लेट कर लेट मैं बना रहा हूँ आपके लिए वीडियो। और लोगों का भी रहता है कमेंट, उनका थोड़ा उनका भी बनाता रहता हूँ, उन सबको पता ही होगा। अब जिन लोगों का बाकी है, अ, जिन लोगों को जिस बेस पे वीडियो चाहिए वो आएगा, मुझे याद रहता है सब, बट सिचुएशन के हिसाब से हो सकता है जो जो बंदा पहले बता देता है मैं उसका वीडियो पहले बनाता हूँ, फिर धीरे धीरे एक एक वॉइस लेता चलता हूँ कि कौन सा भी एक साथ तो नहीं हो सकता, ये आप भी जानते हो, ठीक है। तो आज की वीडियो भी अपनी how to use Fibonacci retracement पे, फिबोनाची को कैसे यूज करते हैं, और आप कहीं भी यूज कर सकते हो, binary option, binary trading में, ठीक है, और फॉरेक्स में, और क्या कहते हैं स्टॉक में, और ऑप्शंस में, और क्या कहते हैं क्रिप्टो में, everywhere you can use the Fibonacci retracement this away, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, समय को टाइम में नहीं वेस्ट करते हैं। तो this video only for education purpose and learning purpose, we are not advise to any type of investment without trading knowledge experience के, ठीक है। नॉलेज है तो एक्सपीरियंस अपने आप आ जाएगा गाइस, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट कर दे, कर देते हैं, कर ही दिया है लगभग लगभग। तो हम लोग अभी भी यहाँ पे हैं। अ, पहले इंडिकेटर, सॉरी इंडिकेटर पहले हम लोग ट्रेडिंग व्यू पे समझ लेते हैं, ठीक है, और, अ, फिर उसके बाद quotex में भी देख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी देख लेते हैं। अपने पास जो चार्ट है वो है G P P J P Y, ठीक है। तो ये, अ, ट्रेडिंग व्यू पे है, ये वन मिनट का चार्ट फ्रेम अभी खोल के रखा है। अगर आप अभी कहो तो दूसरे पे भी दिखा देते हैं, पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, तीस मिनट, जैसा आप लोग यूज करते हो, ठीक है, वैसा मैं दिखा दूंगा, ठीक है। बट एक मिनट में जैसा यूज कर रहा हूँ वैसा भी आप यूज कर सकते हो। तो एक मिनट पे हम यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है।
तो अभी देखो यहाँ पे सबसे मेन पॉइंट जानते हो क्या, बस इतना सा प्रेजेंट का चार्ट है ना, इतना ही से देखना है बस, इससे ज्यादा नहीं देखना है, बस इतना सा, इतना सा भी देखो, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू जानते हैं क्या है, इसमें पॉइंट ऑफ व्यू है ये, ठीक है, एक, सॉरी ये दो, ठीक है, बस इतना सा है, ठीक है। अभी यहाँ पे फिबोनाची लगा के देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है, ठीक है। यहाँ पे तो फिबोनाची ये मैंने लिया, ठीक है, ये एकदम ड्रैग किया, एकदम लोअर पे लाके लगा दिया, ठीक है, ठीक है, बस हो गया, ये हमारा फिबोनाची लग गया। फिबोनाची का पॉइंट ऑफ व्यू आप ध्यान से देखो, ठीक है, ये देखो आप, एक पॉइंट, ठीक है, एक पॉइंट, और ये रहा दूसरा पॉइंट, मतलब हायर, ठीक है, और ये हो गया लोअर, ठीक है, ये हो गया सबसे लोअर। अब यहाँ पे पॉइंट जो है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट दिया जाता है वो ये है, ठीक है, 0.5, 0.6, ठीक है, ये दो मेरा, मेरा ये इंपॉर्टेंट रहता है, मैं इन दोनों को ज्यादा मान के चलता हूँ। फिर उसके बाद 0.7 है, 1 है, ठीक है, ये वो है। बट एक चीज आपने गौर किया होगा, यहाँ पे ध्यान से देखो ट्रेंड कौन सा है, ठीक है, डाउन ट्रेंड है, राइट। तो मैंने क्या किया डाउन ट्रेंड में, ऊपर से लगाया है पहले, ठीक है। अभी किसी अप ट्रेंड में भी चल के देख लेते हैं। अभी मैंने यहाँ पे कैसे लगाया है, एक बार फिर से मैं लगाने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे। तो इसको हटाते हैं, हम डिलीट मारते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे हम लोग एक बार फिर से लेते हैं, देखो डाउन ट्रेंड है, मैंने ऊपर से लिया है, ठीक है, ड्रैग किया, पूरा एकदम लो पर लाके लगा दिया, ठीक है, देखो, ठीक है, ऊपर से मैंने लिया है नीचे की ओर, डाउन ट्रेंड है, ठीक है, याद रखना। अब देखो हमने क्या कहा था, zero point, zero point six, zero point five, ये मैं दो ज्यादा इंपॉर्टेंस देता हूँ इन लोगों को, बाकी आप देख सकते हो, बाकी ये सब इतने इंपॉर्टेंस मेरे को इतनी वैल्यू नहीं देते हैं, ठीक है। एक ये एंड वाला रहता है, देखो एक ये ले लो आप, 0.5, 0.6 और एक ये टॉप का, ठीक है, इसके ऊपर 0 0 आता है, ठीक है, इसके और ऊपर होगा 0 0 होगा, देखते हैं, ठीक है, 1 है, देखो बहुत बड़ा है ये, आखिरी में देखो ऊपर ऊपर ऐसे ऐसे परसेंटेज बनता जा रहा है। अब ये जितना भी ऊपर जो जा रहा होगा ना, सॉरी, ये जितना ऊपर जा रहा होगा ये उतना अच्छा बड़ा बड़ा गैप मिल जाता है, ठीक है। तो ये भी एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करते हैं, फिबोनाची भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करता है, ठीक है गाइस, ये बात याद रखना, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का। अब यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू देखो, अब पॉइंट ऑफ व्यू देखो, देखो हमने इसमें से क्या लिया था, 0.5, 0.6, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ से जी वन से स्टार्ट हुआ, सॉरी वन से ऊपर स्टार्ट हुआ, बाकी आप नंबर देख सकते हो, ठीक है। अब वन से देखो यहाँ पे इतना रिस्पेक्ट नहीं मिली, ठीक है, इस वाले पॉइंट पे, ठीक है, इस वाले पॉइंट पे 0.7 पे, ठीक है, 0.7 पे। उसके बाद देखोगे तो आप नीचे वापस आया, ठीक है, और 0.6 पे एक लेंथ दिया, एक ऊपर एरिया ढकेला, ठीक है, फिर एंड देन इसको ब्रेक किया। अब ब्रेक करने के बाद देखो इंपॉर्टेंट क्या हुआ, 0.5 का एरिया हमारे पास। देखो मार्केट का कोई एरिया दिख रहा है, ध्यान से देखो, मार्केट का कोई भी एरिया प्रीवियस हम भी देखते हैं बहुत लॉन्ग डिस्टेंस में होगा, ठीक है, बहुत लॉन्ग डिस्टेंस में होगा, होगा तो ठीक है। ये चीज यहाँ पे देखो इतने पास में एरिया कहीं नहीं दिख रहा है मेरे हिसाब से, ठीक है, ये देखो, ठीक है। तो अभी हम लोग उसको भी समझ लेंगे, अभी देखते हैं कहीं ना कहीं होगा, ऐसा नहीं है बिना उसके नहीं होगा। जब हमको शॉर्टकट में यूज करना है, मतलब हमको पीछे नहीं देख रहे हैं, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, एक एरिया बना मिल जाता है हमें Support and Resistance का। तो देखो यहाँ पे सपोर्ट लिया और यही 0.6 आपका रेजिस्टेंस बन गया, राइट। देखो अब यहाँ पे देखो वही चीज बना है, आप लोगों को मार्केट स्ट्रक्चर का पार्ट दिखाया था ना, ये देखो, ठीक है, ब्रेक करता है, देखो इसी एरिया के आसपास रिटेस्टमेंट करता है, यहाँ पे देखो की लेवल को, ठीक है, रिटेस्टमेंट करके फिर चला जाता है, ठीक है। एक बार ये सपोर्ट ले लिया, इधर रेजिस्टेंस ले लिया और देखो ब्रेक किया। अब देखो मार्केट घूम के वापस आया, देखो मैंने कहा था ना ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, देखो मार्केट इसी के बीच में रेंज करने लगा, रेंज करने लगा। देखो इतना इंपॉर्टेंट इनको नहीं देना, इन सबको नहीं देना, ठीक है। आप 0.5, 0.6 को ज्यादा इंपॉर्टेंट देना मेरे लिए, मेरा तो यही समझ। और देखो वापस ऊपर जाता है, कौन सा एरिया लेता है, देखो 0.5, फिर से देखो, फिर से वापस आया, ऊपर गया, फिर नीचे गया, ब्रेक किया। देखो इस पे कहाँ वैल्यू आ रही है, कोई कोई वैल्यू आ रही है? देखो मार्केट ठीक से क्या काम कर रहा है इस एरिया में, नहीं कर रहा। मैं कलर के हिसाब से बता रहा हूँ, परसेंटेज के हिसाब से बता रहा हूँ, मार्केट का स्ट्रक्चर देख लो यहाँ पे कैसे समझ में आ रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो ये कितना एरिया इंपॉर्टेंट है, ये एरिया देखो किन, कितना इंपॉर्टेंट है, ये एरिया देखो कितना इंपॉर्टेंट था, ठीक है। उसके बाद देखो मार्केट वापस कम बैक चलता चला गया, ठीक है। ये याद रखना, अगर इस एरिया को मार्केट आके इस एरिया को ब्रेक करता है तो यही तो आपका ब्रेक करके यही रेजिस्टेंस बन जाएगा, फिर ये सपोर्ट बन जाएगा 0.6, फिर रेंज करता है, फिर इस तरह से गैप अप मार देता है, ठीक है। ये चीज हुआ यहाँ पे, आप समझ गए होगे, ठीक है। ये डाउन ट्रेंड का मैंने बता दिया, अब इसको कहीं अप ट्रेंड की ओर देखते हैं, ठीक है, इसको हटाते हैं। अभी ये समझ में आ गया होगा आई होप, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा चार्ट को चेंज करके देखते हैं, कोई और चार्ट दिख रहा है, ठीक है। तो एक सेकेंड, जी पे वाई, हम लोग कोई और चार्ट देख लेते हैं।
यूरो यूएसडी का देख लेते हैं, कोई अप ट्रेंड चल रहा है। देखो यहाँ पे अप ट्रेंड नहीं चल रहा है, रेंज चल रही है मार्केट, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमको मिल सकता है, ठीक है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पे, ठीक है, देखो ये अप ट्रेंड है थोड़ा सा। अभी इस वक्त लोअर लो आपको लोअर और हाई में क्या डिफरेंस दिख रहा है, देखो अपने पास इस वक्त लोअर लो ये है और हायर हाई ये है, ठीक है, ये दो पॉइंट है अपने पास। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं लगा के, अभी मार्केट इतनी दूर में रेंज चल रही है, ठीक है। अब देखो मैंने नीचे से लिया, ट्रैक किया, ऊपर तक गया, मैं यहाँ पे लगा दिया। अब देखो, शिट यार एक सेकेंड, यहाँ से लगाया, ठीक है, ये ऊपर गया, हायर हाई पे टच कर दिया, ठीक है। ये देखो अभी देखो इसमें से इंपॉर्टेंस क्या निकल के आ रहा है, देखो आपको, देखो जीरो पॉइंट ये हो गया, फाइव ऊपर हो गया, सिक्स नीचे हो गया, ठीक है, याद रखना यहाँ से वन स्टार्ट हुआ, ठीक है। अब देखो यहाँ से, अब ये जो लाइन दिख रही है, ये लाइन बता रही है एक अप ट्रेंड है, ठीक है। देखो आपको यही मिडल लाइन देखो ट्रेंड लाइन के हिसाब से काम कर रही है, ठीक है, ब्रेक होती है, रिट्रेसमेंट करती है, वापस जा रही है, ठीक है। ये आप सिचुएशन समझो, ठीक है, ये भी मिडल लाइन का काम कर रही है। अब यहाँ पे देखोगे तो आप इसी एरिया के आसपास बीच में आता है जीरो पॉइंट फाइव के एरिया में, और मार्केट फिर देखो पुश बैक। अब देखो ऊपर जीरो वाला पॉइंट लेवल जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था, लास्ट का ये एरिया, ठीक है, एक दो, ये हो गया तीन, ये हो गया चार, ठीक है। अभी डाउन ट्रेंड में क्या था, जीरो पॉइंट फाइव नीचे था, zero point four, zero point six ऊपर था। अभी अप ट्रेंड में जीरो पॉइंट फाइव ऊपर हो गया, जीरो पॉइंट सिक्स नीचे हो गया, यहाँ से वन हो गया, यहाँ से जीरो हो गया, ठीक है, याद रखना। तो अभी मार्केट इतनी दूर में रेंज कर रही है, और देखो जीरो पॉइंट फाइव के एरिया में आया और मार्केट ने क्या किया देखो, ठीक है, ये चीज आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। आई होप ये चीज समझ गए। यही है फिबोनाची का तरीका लगाने का, ठीक है। अब चलते हैं थोड़ा सा, अगर quotex में देखते हैं तो quotex में आए हो, अभी भी इसमें कोई कंफ्यूजन हो आप बता देना कमेंट करके, ठीक है। देखते हैं quotex में होता है, quotex में भी होता ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ गए quotex की तरफ हम लोग। तो quotex में क्या है, quotex में ये देखें, ये ओटीसी सब लग गया, क्या ओटीसी से लग गया है, कुछ है, कुछ है रियल में, यही लगा हुआ, यही एक रियल है। अब देखो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो बस इतना ही ये जूम हमको बस इतना ही दे रहा है भाई, और हमको कुछ दिख ही नहीं रहा इसमें, बस इतना ही सा दे रहा है। अब ये डाउन ट्रेंड है, तो डाउन ट्रेंड में यहाँ पे हम लोग लगाते हैं fibonacci Retracement, ठीक है। अब इनका सिस्टम बस इतना ही दे रहा है यार, इससे ज्यादा दे ही नहीं रहा ये, ठीक है। अब इसको मैं कैसे लगाऊं यहाँ पे, इसको मैं ये ऐसा सेट कर देता हूँ और इसको उठा के ऐसा सेट कर देता हूँ, ठीक है। ये ज़्यादा ज़्यादा अच्छा टूल्स नहीं देते हैं ना ये लोग, इसीलिए। अब देखो यहाँ पे एक सेकेंड, ओके ठीक है, एक सेकेंड, इधर बराबर लग जाओ यार। ये लोग क्या चार्ट का मैप दे रहे हैं मगर अच्छे तरीके से नहीं दे रहे हैं, ठीक है। देखो अब यहाँ पे अपने पास कहाँ पे 0.5 ये है, 0.6 ये है, राइट। अब देखो ये देखो यहाँ पे क्या किया है, 0.5, ठीक है, ऊपर वाला एरिया को रेजिस्टेंस है। अब ये देखो सपोर्ट रेजिस्टेंस का काम तो करता है, मगर हमारे पास ये देखो पूरा एरिया ऐसे ही दिख रहा था, ठीक है। देखोगे तो ऐसे ही एरिया हम लोग को दिख जा रहा है, ठीक है। उसके बाद इसी एरिया पे जाता मगर 0.6 को रिस्पेक्ट दिखाया। उसके बाद देखो वापस एकदम नीचे आया यहाँ पे थोड़ा सा, फिर डायरेक्ट ब्रेक करते हुए चला गया। बट अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो 0.3 को यहाँ रिस्पेक्ट मिला, रेजिस्टेंस कौन सा बन गया 0.5, देखो, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू, राइट। अभी देखो यहाँ पे क्या कर रहा है, 0.5 को ब्रेक किया है, ठीक है। अब ये एरिया में अब यहाँ पे मार्केट पूरा बताएगा कि क्या करना है, ठीक है। अब ये सिचुएशन को देखो तो यहाँ से एक, एक रिटेस्टमेंट ले सकता है, ठीक है। नहीं होगा तो ये होगा, बस ये सपोर्ट एरिया मिला है। क्यों? क्योंकि अगर देखो इसको हटा दें, हम फिबोनाची को हटा दें तो अपने पास एरिया तो ऐसे ही दिख रहा है, राइट। तो ये चीज को आपको समझ, बस इस तरह से देखना है। अब ये इतने, इतना ज्यादा पूरा देखो मैप नहीं देते हैं, बस इतना ही जूम कर सकते हैं जितना मैं जूम कर सकता हूँ, बस इतना ही, इससे ज्यादा नहीं है, ठीक है। अब ये थोड़ा सा और ट्रेडिंग व्यू की तरह एकदम डीपली थोड़ा सा एकदम पूरा मिल जाए व्यू तो मजा आए। देखो बस इतना ही, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता मैं इसमें, ठीक है। अब जैसे ट्रेडिंग व्यू में आप देखो कैसा पूरा व्यू मिल जाता है यार, देखो आप, ये है। अब देखो पूरा एकदम हम छोटा बड़ा जितना बच्चा है उतना कर लेते हैं, ठीक है। ये देखो, देखो आराम से देखो, ठीक है। ये देखो पूरा आराम से, इतना जूम आउट जूम आउट वहां देते ही नहीं है ये लोग, ठीक है। तो ये चीज याद रखना। तो अब देखो अभी 0.6 के अंडर में है और 0.5 को ब्रेक कर रहा है, ठीक है। तो ये भी, बट ये याद रखना गाइस, ये एक चीज आपको बता दे रहा हूं मैं, डिपेंड नहीं रहना है कि यही सपोर्ट है यही रेजिस्टेंस है। ये काम करता है सपोर्ट रेजिस्टेंस का, बट कैसे, असली मकसद क्या है इसका, इसको यहाँ से हट रहे हैं, इसमें चलते हैं। देखो असली मकसद क्या है इसमें, यहाँ पे देखो जीपीवाई यूएसडी यूरो, दूसरी करेंसी ले लेते हैं।
ठीक है, इसमें असली मकसद क्या है, देखो यहाँ पे हम इसी को लेते हैं, ठीक है, ये थोड़ा सा सही लग रहा है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे असली मकसद क्या है, असली मकसद इसका जो है ना वो ये है। देखो अब ये मार्केट है, अब देखो ये मार्केट, अब ये नीचे पीछे प्रीवियस में कोई लेवल हमको नहीं दिख रहा है, राइट। ये देखो प्रीवियस में कोई लेवल नहीं, ये मार्केट में क्या है भाई, भाई साहब कितना बड़ा बड़ा है, गजब। ठीक है, देखो प्रीवियस में लेवल नहीं है हमारे पास, ठीक है, तो हमको अब लेवल फाइंड नहीं हो रहा है, ठीक है, लेवल फाइंड नहीं हो रहा है और ट्रेंड डाउन डायरेक्शन है अभी, अब हमको कुछ मिल नहीं रहा है लेवल लेवल, तो असली मकसद यही है, अब हमको कुछ ढूंढना पड़ेगा। तो ढूँढने के लिए हम इसी का यूज करते हैं कि अपने पास क्या चांसेस है, क्या रिवर्सल के चांसेस है, क्या कंटिन्यूअस के चांसेस है, ठीक है। ये देखो ये ऐसा ऐसा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये देखो एक सेकेंड, बरोबर नहीं है, ठीक है, ये यहाँ तक। अब देखो ये बीच की लाइन ना कभी कभी मूविंग एवरेज की तरह भी काम करती है और ट्रेंड लाइन की तरह भी काम करती है, ठीक है, तो ये याद रखना। अब देखो यहाँ पे कितना एक्यूरेट काम कर रहा है, ठीक है, इस जगह पे, ठीक, ये चीज को आपको समझना पड़ेगा, ठीक। बाकी एक सेकेंड, बाकी सब क्लियर है, ऐसे ही यूज किया जाता है फिबोनाची को, ठीक है। बाकी अब कोई दिक्कत तो नहीं है, बाकी आई होप आपको समझ में आ गया होगा, और कोई डाउट रहा होगा पूछ लेना, दोबारा मैं ट्राई करूँगा, ठीक है, अच्छे से बताने के लिए, अगर कोई भी अभी भी कंफ्यूजन रहेगी तो, ठीक, तो ये याद रखना, ठीक है गाइस। तो यही रहा आज की वीडियो में Fibonacci Retracement के लिए। अब सैटरडे को वीडियो आएगी, ठीक है, आप लोगों की binary से रिलेटेड लर्निंग, लर्निंग वीडियो आने वाली है, ठीक है, उसमें हम पूरा मार्केट स्ट्रक्चर कवर कर लेंगे, ठीक है, उसको, और जो लास्ट स्ट्रक्चर बताया था उसको भी समझ के रखना, याद रखना, ठीक है। तो आज के लिए फिर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and please keep supporting, ठीक है। फिबोनाची का इतना ही यूज है, आप ट्राई कर लेना, आप प्रैक्टिस कर लेना अच्छे से, उसके बाद कोई भी कंफ्यूजन हो आप मुझे Instagram टेलीग्राम पे कांटेक्ट करके बता देना, कोई भी कंफ्यूजन या फिर कोई भी एरर हो, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and please keep supporting.